नमस्कार दोस्तों, आप सभी का नॉलेज हम में स्वागत है हमारे देश में मुख्यत खरीब की फसल ली जाती है रभी के मौसम यानी नवेंबर से अप्रेल के बीच में कुछी लोग खेती करते है मद्ध भारत की अधिकांग्श भूमी खाली रह जाती है छोटे किसान तो निवेश के अभाव में जमीन को खाली ही छोड़ देते है ऐसे में अगर आपके पास जमीन नहीं है और आप खेती करना चाहते है तो रभी के सीजन में ऐसी खाली जमीन को किराय पर लेकर खेती कर सकते है इससे छोटे किसानों को भी आमदानी हो सकती है मैंने प्रयोक के तोर पर एक एकर जमीन किराय पर लेकर खेती की आज उसी के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे गेहों की खेती का पहला चरण होता है जमीन की तैयारी नौंबर से दिसम्बर के माह में ग्यों की बुआई की जाती है किराय की जमीन पर खेती के लिए ऐसी जमीन का चुनाओ करना चाहिए जो समतल हो तथा जहां सिजाई का स्रोत हो खेत का आकार बड़ा होना चाहिए ताकि ट्रेक्टर और हर्वेस्टर जैसे मशिन को चलाने में कोई परेशानी ना हो सबसे पहले खेत में पानी डालकर 5-6 दिन के लिए छोड़ दिया जाता है इसके बाद खेत में डियेपी का च्छिड़काव किया जाता है और उसे अच्छी तरह से ट्रेक्टर से जुताई कर दियाती है इससे डियेपी खेत की मिटी में अच्छी तरह से मिल जाती है इसके बाद ग्यहों की बुवाई की जाती है बुवाई या तो क्यारी बना कर कर सकते हैं या समय बचाने के लिए छिड़क करकी जा सकती है क्यारी बनाकर बीज बोने से उत्पादन अधिक होता है लेकिन इसमें अधिक लागत लगेगी, मेहनत भी अधिक लगता है गुवाई के लगबग एक हपते बाद गेहूं के पौधे आपको दिखाई देंगे तब गेहूं के पौधे में एक पत्ती नजर आएगी गुवाई से 15-17 दिन के बाद पौधों की उचाई लगबग 8-10 सेंटीमीटर की हो जाती है इस समय पौधे में आपको तीन पत्तियां दिखाई देंगी तब खेत में यूरिया डालकर सीचाई की जाती है वाई से लगबग 45-50 दिन बाद पौधों में बाली विक्सित होना शुरू होता है इस समय दोबारा यूरिया का छिड़काओ किया जाता है तथा उसके बाद फिर से परियाप्त सीचाई की जाती है रासानी खाट का प्रयोग करने से पहले अपने छेतर के क्रिशिवी ज्यान केंदर में संपर्क कर लेना चाहिए ताकि खाट की उचित मात्रा के बारे में सही सलाह मिल सके हर बार रासानी खाट डालने के बाद खेत में परियाप्त मात्रा में सिचाई की जानी चाहिए बुआई के 55 से 60 दिन बाद गेहों में बालियां आ जाते हैं बुआई के 3 से 37 महिने में गेहों की फसल पक करते यार हो जाती है अब आख्री पड़ाव होता है हार्वेस्टिंग यानि फसल से अनाज प्राप्द करने का समय इसमें फसल की कटाई, धुलाई, तथा मिंजाई या थ्रेशिंग शामिल है अगर खेती बड़े पैमाने पर की गई हो तो मशीन की सहता से एक ही बार में ये तीनों काम हो जाएगा लेकिन अगर छोटे पैमाने की खेती है तब सभी का मानव श्रम से करना होगा नहीं तो लागत बर जाएगी फसल कटाई का समय जैसे जैसे नजदीक आता है खेतों का विशेज ध्यान रखना होता है ताकि आवारा मवेशी खेतों में ना गुसे मवेशी खेतों में गुसने से यहू के पौधे तूट कर जमीन पर लेट जाते है जिससे फसल कटाई में अत्य ठीक परशानी होती है यह महनत और लागत दोनों को बढ़ा देता है कटाई हो जाने पर फसल को खलियान तक ढूलाई और थ्रेशिंग का काम जल्दी कर लेना चाहिए बे मौसम बरसाथ से फसल धीम जाने पर थ्रेशिंग ठीक से नहीं हो पाता तता अनाच का नुकसान होता है यह तो हो गई गिहूं की खेती के सबी स्टेजिस के बारे में जो मैंने खुद खेती करके जाना है अगर इसमें कुछ कमी रह गई हो या आपका कोई अनुभव हो तो कमेंट करके ज़रूर बताए जल्दी सेकंड पार्ट में मैं खेती में मेरी इन्वेस्मेंट और प्रॉफिट के बारे में बताऊंगी साथ ही मुझसे हुई कुछ गलतियों और कुछ अन्प्रडिक्टबल प्रॉब्लम्स के बारे में भी शेयर करूँगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग